Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम घनमूल कैसे निकालेंगे, बस शॉर्ट मेथड है, एकदम सिंपल वे में आपको सिखा देंगे। बस दोस्तों आपको एक से लेकर के दस तक का वर्ग याद होना चाहिए, सॉरी घन याद होना चाहिए, ठीक है। एक से लेकर के अगर आप दस तक घन याद किए हैं तो आप घनमूल सेकेंडों में निकालेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, घनमूल में तीन तीन का जोड़ा लेना है, पीछे से मैंने लिया, लेकिन हमें मतलब केवल लास्ट डिजिट से होना है, ठीक है, आठ। तो दोस्तों आपको इसमें देखना है किसके घन में आठ आता है, तो आपको हमें पता है कितने में आता है, दो में, तो यहाँ पे दो लिखेंगे। और ये कितना है, थर्टी टू, तो बत्तीस किसके किसके बीच में आता है, चौंसठ के और सत्ताईस के। लेकिन गाइस हमको ज़्यादा वाला कभी भी नहीं लेना है, तो चौंसठ ज़्यादा है, सत्ताईस कम है, यानी इसका क्या है, थ्री है, तो यहाँ पे थ्री लिख देंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप घनमूल निकाल देंगे, ठीक है। सिंपल वे है दोस्तों, आप इस तरह से हल करते जाइए। अब चलिए दूसरा क्वेश्चन हम लोग हल करते हैं। लास्ट का तीन डिजिट, लास्ट से मतलब दो, दो किसमें है, इसमें देखिए किसमें, यहाँ पे देखो आठ, आठ में है ना लास्ट में। लास्ट का देखना है दोस्तों, लास्ट का देखो दो किसमें, आठ वाले में, तो यहाँ पे लिख दो आठ। अब ये कितना, एक सौ दस है, इसमें देखिए एक सौ दस किसमें आता है, एक सौ दस, चौंसठ, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस ज़्यादा हो रहा है तो हमको कम लेना है, चौंसठ है तो चौंसठ का क्या होता है चार, तो यहाँ पे लिख देते हैं चार, यानी इसका आंसर फोर्टी एट आया। अब इसी तरह से दोस्तों इसको हल करेंगे, लास्ट का लेंगे, लास्ट से मतलब है सिक्स, सिक्स किसमें आता है, सिक्स वाले में केवल, तो यहाँ पे लिखेंगे सिक्स। अब इसको देखिए आठ आठ चार, यानी आठ सौ चौरासी किसमें आता है, देखिए ये सात सौ है, ये एक हज़ार, यानी ज़्यादा और ज़्यादा हमको लेना नहीं है, तो ये सात सौ उनतीस लेंगे, सात सौ उनतीस नौ में नौ। तो दोस्तों इसी तरह से आप सभी घनमूल को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और किसी भी सवाल की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पे कमेंट जरूर कर दीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।